हलो जी गुड मॉर्निंग राम राम जी शेश्य हकाल आशा करते हैं कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे मैं नीतिकाशे को एक बार फिर से करती हूँ स्वागत दिल से तो दोस्त कीजी मेरे साथ अपने दिन की श्वात आज मैं हाजीरू एक नए अवलोग लेकर आप सभी का स्वागत है तो गाज देखें आज देशी जा रही है विदाउट यूनिफोर्म अरे क्योंकि जी आज इसने कर दिया था स्कूल जाने से भी मनना बोली कि अगर जिन स्टोप पैना कर बेजोगे तो जाओंगी वरना नहीं जाओंगी तो जी अब इसने मेरी गुड़ो ने पैनना है जि यूनिफोर्म पैन के चले जाओ यूनिफोर्म पिना दो अभी तो टाइम है पैन लो पैन लो पैन लो अरे नहीं नहीं और जी मेरा बाब भी होने लग रहा है रेडी अब मैं उसकी भी हैर बनाऊंगी अभी स्लीपर पैननो अपने तो जी चलिए अब मैं फटा-फट से कर यूनिफोर्म पैन हैं अर अब लगा दिये बोल रहे है टेफर ने लेकिन एसा नहीं होता वो छ्टी बच्ची है उसका चल सकता है बच्चो ने नाज्म वग्यरा कर लिया और अब हो रही है इनके स्कूल चलने की तयाए तो जी देखे मैं जा रही हूं देवशी को छोड़ने बस में बैठाने के लिए आने वाली है तो जी मैं छोड़कर आ गई हूं देवशी को नीचे उसकी बस आने वाली है आज उसका मूड हैपी तो वो बोला ही कि मम्मा आप पर चरे जाओ तो जी मैं आ गई हूं बैठ इतनी हैपी खुद से ही जा रही है अगर ऐसे रोज गुद से जली जाए तो जी कहने ही क्या हम भी खुष और वह भी खुष गज़ेश के शहतनी बाई बाई तो जी देखिए अब मैं बना रही हूँ पतीदेव का लण्च उनके लिए बना रही हूँ सब्ची आलूभ वैंगन की आद वो लेकर जाएंगे और जी अभी वो नौर रहे हैं तब तक मेरी वो फैस होने कुपड़े मगा पैन देन गी तब तो जी बच्चे भी चले गए स्कूल और पती देव भी चले गए अपने ओफिस क्योंकि आज थी ने थोड़ा जल्दी इसलिए मैं आपको शाम को आकर मिलेंगे आप सभी से तो जी अब मैं कर लेती हूँ काम क्योंकि बच्चों के पती देव के जाने के बाद पूरा रूम पूरी किचन फैल चुकी होती है उसे सेट करने में लग जाता है कम से कम एक गंटा दोनों को तो जी चलिए अब मैं कर लेती हूँ और काम तो जी अब मैं कर रही हूँ रूम साब बैड़ शिट वगेरा बलैंकिट वगेरा की तैय बना कर रख रही हूँ और जी देखें ये बैड़ शिट सही कर रही हूँ और जी सुबह सुबह ये काम होता है सबसे पहले करना जरूरी क्योंकि ये हो जाए तो फिर तभी लगता है मन सा और जी देखिए पती देवगेर बच्चे की जाने बाद काम कितना हो जाता है तो जी हो गया है मेरा काम बस थोड़ा सा रह गया है मिनिट का अब फटा पट से देखिए गाईज मैंने कर लिया है अपना पूरा काम फिनिश चलिए जी अब और करेंगे आगे का काम तो जी बलूंगी मैं थोड़ी देर में सास फटा पट से काम करने के बाद तो जी देखिए अब मेरा रूम हो गया क्लीन अब थोड़ा लगाए कि हाँ ये रूम है वरना इतना फैल जाता है कि मन भी नहीं लगता रूम में जब बच्चे और पती देव चले जाते हैं और जी दर में ये बैड भी मैंने सही कर दिया भाई जी अब मैं नाओंगी पूजा वगएरा करूंगी अबनी तो जी चलिए ऐसे ही चलता रहता है काम तो दिन बर वो तो कभी भी खत्म नहीं होता तो जी अब यहां पर भी समाल लिया है हमने मोडचा और अब हम नाने से पहले यहां पर करेंगे थोड़ी सी साबसफाई थोड़ी सी दुलाई और जी फिर हम नाएंगे चलिए जी हो गई मेरी साबसफाई दुली पर तो जी हम हो गए है नादोकर रेडी एक बार फिर से यूट्यूब फैमिली में आपका है स्वागत क्योंकि यह है आप सभी का अपना यूट्यूब जैनल तो गाइज मैंने सचा कि सबसे पहले आप से मिल लेती हूं नादोने के बाद और जी घर में काम तो चलता ही रहता है वो तो कभी भी खत्म नहीं होता तो जी काम के साथ साथ आप से मिलना भी होता है जरूरी क्योंकि आपके बिना तो आप कुछ काम होता ही नहीं सब काम में आप लोगों की साध्य दारी तो सबसे पहले होती है तो गाइज चलिए अब मैं पूजा करूंगी और उसके बाद आपको पता है मेरा डेली डूटीन जो मैं करती हूँ चलिए जी मेरे साथ तो जी कर लिए फटा फट से सीवजी महाराज के दर्शन सीवशंकर महाराज के और चलिए जी आप करेंगे पूजा आज है बरस्पतिवार मैंने पहने है ये लोग कपड़े बरस्पतिवार को लेकिन चलिए गाईज आप मैं पूजा करके तुलसी महिया को जल चड़ा के आती हूँ आप इकिजिए अच्छे से जल दीशे शीवशंकर महाराज के दर्शन जैवोलेनाज जी की जी देखिए अंदर आ चुकी है आज बटरफ्लाई और ये कर रही है हमारे साथ खेल तो जी देखिए अभी निकल रही है थोड़ी थोड़ी दूप और हमने अपनी गेओं आज फिर से आप ये कहेंगे कि इनकी तो गेओं ही पागल हो गई आज फिर से हमने डालाया अपन आज देर के लिए दूप में वैसे वह सुख चुकी है शाम को उसको हम चक्की में भेई देंगे आटा पिजने के लिए तो जी अभी थोड़ी चीजिस के दूप लग जाएगे फिर हम इसको डाल देंगे और जी देखिए दूप निकल दई है थोड़ी थोड़ी बादल भ आज मैंने बनाए है जी आलू बैंगन और मेरा तो नास्ता हो गया और खाना भी इकटाई हो जाता है तो जी अभी मम्मी पापा जी और बैया ये तिन लोग खाते हैं दो पैर में खाना क्योंकि पतिदेव से गई लेकर चले जाते हैं और बच्चे भी दो पैर के बाद आत आप भी खाईए मेरे साथ खाना तो जी गर्मी तो हो रही है बहुत जादा लेकिन क्या करे कर कुछ भी नहीं सकते जोगी जी रोटिया तो बनानी होती है वो है हम सभी का काम और गर्मे सबसे पहला काम भी यही होता है गर्मा गर्म फूली फूली सबको रोटिया खिलाना तो जी अब बन चुकी है मेरी रोटिया आईए गाईज आप भी खाईए हमारे साथ अच्छी रोटिया तो जी मेरा खाना बन कर हो गया है रेडी अब करूंगी मैं और काम और देखे मेरी फुली फुली रोटिया है तयार जी हमारे बोशिंग में से कपड़े निकालने के लिए दूज़ चुके हैं अब इनको फैलांगी बारतार पर और कप्ड़ेट डालूंगी अपनी मशीन में यह हैं मेरी सब्सक्राइब देखिए आप दूप निकल चुकि है किस तरह सीसे की तरह बिल्कुल तेज और जी मैं आई पीछे कपड़े पहलाने के लिए अभी मैंने जो कपड़े मसीन में से निकाले थे तो मैंने सोचा कि पहले आपको कुछ और भी दिखाती हूं तो शिदेखिए चुला हाई राम कैसे भूट गया इस पे हम कभी कभाग साल 6 महीने में मावा निकाल लेते थे तो जी देख लो हमारे चुले की हालत बारिस में कैसे बैठ गया जैसे मकान बैठ जाते हैं ना नीचे को ऐसे बैठ गया हमारा चुला तो जी बताओ क्या करें इसका कुछ अरणा पड़ेगा वैसे तो जाद अजरत हमें नहीं उती चुले की कभी कभा कमा वावा निकालने के लिए ही यूज करते हैं तो जी देख लो बारिस ने कितना नुकसान कर दिय अमारा हायराम हमारा बारिस ने करती तकली होड़े यह ते नीचे को बैठ चुका है तो गाई देखे कितना दुख हो रहा है अपना चुला देखकर उस दिन से हमने देखा भी नहीं था सोचा कि अब दूप निकली मैंने सोचा कि इसको दूप लगा दूँ तो जी यहां तो देखकर होसी उड़ गए कि हमारा तो चुला ही फूट गया चलो जी अब देखेंगे क्या होगा नया मंगवाना पड़ेगा या यह सही हो सकता है क्या गाई चुले में से आ रही है बड़ी भीनी-бीनी सी खुसबु मिट्टी की तोजी मन कर गया वैसे आप सभी को याद आ गया होगा कि क्या मन क्या होगा मेरा क्योंकि बच्पन में सभी खाते थे हमने भी लिया है इस मिट्टी का टेस्ट तो जी मेरा भी मन कर गया है चुलेगी मिट्टी खाने का लेकिन अगर पती देव को पता चल गया तो वो करेंगे बहुत गुसा क्योंकि वो मुझे कच्चे चावल भी नहीं खाने देते वो मुझे लगते हैं बहुत अच्छे तो जी चलिए थोड़ी सी तो ले ही लेते हैं टेस्ट के लिए लेकिन जब पती देव वीडियो देखेंगे और उन्हें पता चलेगा तो जी वो गुसा करेंगे मुझे पर बहुत लेकिन कोई बात नहीं जब किसी चीजी को मन कर रहा है तो जी खाने में क्या बुराई है थोड़ी सी डांट खा लेंगे पहले मिट्टी खा लेते हैं फिर डांट खा लेंगे क्या दिक्कत है तो जी मैंने खा ली है थोड़ी सी मिट्टी भी और लगी है बहुत टेश्टी लेकिन मैं कोशिस करूँगी कि मेरा आज का ये वह लोग मेरी पती देव ना देख पाए क्योंकि अब मैं खुदी एडिटिंग कर लेती हूँ गाईज अब मैं अपना लोग खुद से बना लेती हूँ पहले पती देव की हैल्प लेनी पड़ती थी तो जी मिट्टी लगी बड़ी अच्छी क्योंकि कभी बच्पन में खाई थी आज देखकर मन किया तो जी आज खा अब बच्चे आजाएंगे मेरा काम भी हो चुका है थोड़ा सा खत्म मैं करूंगी थोड़ी देर के लिए आराम तो जी चलिए गाईज आप भी खानावाना खाईए और कि जे थोड़ा सा आराम तो जी अब मैं आ गई हूं अंदर अपने रूम में मिट्टी खाकर और कप अब मैं करूंगी थोड़ा सा आराम और जी तब तक बच्चे भी आ जाएंगे ठाई तीन दो क्या सपास आ जाते हैं तो गाई देखे बच्चे आ गए स्कूल से और आते ही हो गया फिर से जगडा सुरू दोनोगा चलो चेंज कराओ और जी देवसी तो गई थी आज विदाउट यूनिफोर्म प्रीद गई थी यूनिफोर्म में और जी एक है आज बड़ी अच्छी बात मेरी बेटी का हुआ है एक काई में हुआ है बेटा सेलेक्शन तो याज है एक बहुत अच्छी बात ुआ है बहुत बड़ी स्पीच में शचा दो बात बहुत बड़ी स्पीच में सेलेक्शन यह जी पाँच पता यह कितने स्कूलों में से होना था उसके लिए चुना गया है मांट लिटरा को और जी उसमें से हर कलास में से बच्चे चुने जाने थे उसमें से मेरी बेटी चुनी गई है तो जी अब होगा वो कॉम्पिटीशन शायद कहीं बाहर भी करा सकते हैं तो जी मेरी बेटी, मेरी गुडिया हमारी गुडिया, हम सब की गुडिया चुनी गई है उस कॉम्पिटीशन के लिए इस पीच के लिए और दूसरी गुड नियूज बताएगी प्रीप खुद आपको अपने मुझ से अपनी लास्ट माइंटर्वी बन रही देखिये जी हमारी बेटीया कितना मन लगा कर पढ़ाई करती है हमारा बेटा बन गया है मौनीकर तो कॉंग्रेचुलेशन मुझे चाहिए पनीर कॉंग्रेचुलेशन पहले मैं कुछ बोल रही हूँ कॉंग्रेचुलेशन पहले चलो एट शर्त पर मैं तरूँगा अच्छे साह जाए जेटलो इतना अच्छा चाम्चे उसमें सेलेट और मोइंटर बन गया तो इस पार पर मैगी तो बनती है मैगी बनती है मैगी चलाएं अपने दोनों बच्चों को भी और जी ए हमारा लूंदू पुत्तर हम से नाराज हो कर नेट रहे अब इसको भी मनाएंगे तो गाईज आप सबी दीजिए मेरी बेटी को बदाई मेरी बेटी का उलाएं सेलेक्शन तो जी देखिए दोनों गुडिया खा रही है हमारी दोनों बेटिया मैगी क्योंकि बात है जी इतनी खुश होने वाली हमारी बड़ी गुडिया ने हमें कर दिया है आज खुश इसका हो गया है सेलेक्शन तो जी यह है बहुत प्राउड की बाद तो देखे गाईज दोनों बेटे ने इंजोए कर रही है अपनी मैगी इसलिए वैसे मैं अभी देती नहीं इनको मागी बनाकर खाना खिलाती लेकिन आज और उसने की फर्माइश तो मैंने उसका फर्माइश को भी करती क्योंकि एक ते इसका इतने बड़े इसपीच में हुआ है सेलेक्शन उसमें सेलेक्शन होना ही बहुत बढ़ी बात अपने आप में तो जी उसके लिए मैं फिर से बनें बेटे को कॉंग्रेचिलेशन और जी दूसरी सेगिंड बात की मेरा बेटा आज मोईटर भी बन गया तो जी ये भी बड़ी कुशी की बात है तो चलिए जी अब बच्चे खाएंगे मैगी मैं बनांगी सबी के लिए चाहे तो जी देखि है दोनों गड़िया का रहे है मैंगी यंमियमी दीशू कैसे लगी मैंगी यंमी ओर जी आपको कि अफ्साइब को अब liquor दिखाने दिसू यह यह वाला यह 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 वाला यह यह अध्मिक रहिस शरेर हमारी गड़िया चद़ी घुल्या को भी मिले आज तो बही श्टार है ना मैं आपने दिया यह श्टार आपको चलो बेटा अच्छे से खालो मैं आगी ठीक है मैं आरी अभी कीचन में से थोड़ा सा काम करके और जगडा नहीं करना बिल्कुल भी ओके क्या बोल रहे नहीं मारूंगी नी लेकन जगडा नहीं करना ओके रहने तो बहुं डाट पड़ेगी व입ना दोनों प्रोमिस करोगी जगडा नहीं करोगे मेरे पीछे से जिशू आप भी बोलो जगड़ा नहीं करोगे ना ओके इसमाइल तो दिखा दो आपने की समाइल नहीं दिखाई मैं यागी मिलने के बाद जिश्व आप भी दिखाऊ प्रीच आप भी दिखाऊ तो जी टाइम हो चुके हैं दो पैर के साड़े तीन और अब हम लोग चाई प सब्सक्राइब करें मेरी बैटी है अब नहीं वहोग्ट में ते प्रिट करें है अपने इसको पर से जगडा और इसको नौ चलिया वहां लेकिन क्या करें वह चोटी बच्ची है दिसे समझ नहीं है तीरे तीरे समझ जाई ही क्योंकि उसके हाथ पाउं चलते हैं वह जादा दिखाना बेटा कामल होचा देखिए जी यह नोची और ब्लड भी चला ब्लड भी चलने लगाया प्रीत को लेकिन कोई बात नहीं जी उसक बगवान जी फिर भी एच्छे से सुखवा दे आपने हमारी के हूं तो गाई देखिए एक बार फिर से मन कर गया था चुल लेकि मिट्टी काने को क्योंकि आज तो यह मूह लग गई कभी छोटे थे बच्पन में तब खाई थी और जी अब खाएंगे हम इसको और इसे खा दो-तीन बार खा लिए और लगर हिए बड़ी अमी क्योंकि कभी बचपन में खाई ती हो तब से तो बार-बार मन कर रहा है कि खाए जाओ खाए जाओ आज तो जी मिट्टी खाकर हियम तर रही है अपना पेट हाँ जी मैं यह वर्जी हूर दे कि इसको भी लग गई मिट्टी खाने की कि और पापा को मत बता न यह भी खा रहे ही देखे़ जी तो कि यह बहुत अच्छी होती है सेयद के लिए पूश्टीक होती है अगर किसी में कैल्सियम की कमी हो तो जी इससे पूरी हो जाते है कैल्सियम की कमी चलिए जी थोड़ी से और खा लेते हैं तो जी बच्चों ने कर लिया है अपने स्कूल का वर्क भी और वो अब नहार रहे हैं और बाकी का काम भी कर लिया है बच्चों ने लर्णिंग वगेरा का खत्म अब मैं बनाऊंगी जी शाम का खाना लेकिन उससे पहले आज मैं करूंगी अपने व्लोग का यही पर एंड मि में पीक्ते हैं कल एक ने वलोग के साथ में बाई-बाई